ेलो फ्रेंड! commissionedome Сबसे पहले हैं कि इक्ष४ार्ज की बात करते हैं अब इसमें इकते हैं सबसे पहले है पहला अप यूनिट कैसे मार्क्स की में में Julyड केर यथा ईह किसा अश्परा इसमें सबसे पहला यूनिट है Elektro Em candice Second है cared electricity इन दोनों मिलाकर टोटल 16 marks का exam में question पुछे जाते है, board exam में, जो last year का pattern था, उसके according चल रहा है अपन, तो इसमें 16 marks पे इन दोनों को मिलाके, board exam में पुछे जाते है, next है, magnetic effect of current and magnetism, fourth electromagnetic induction, NNC sort form में बोलते है, EMI and AC alternating current, इन दोनों का बिलाकर, total 17 marks का exam में पुछा जाता है, next, electromagnetic wave and optics, unit number 5 and unit number 6, इन दोनों को मिलाकर, total 18 marks का, main exam में आपका question पुछे जाते है, next, dual nature of radiation and matter, atoms and nuclei, इन दोनों को मिलाकर, total 12 marks का exam में पुछा जाते है, last chapter है electronic devices, जिसमें से 7 marks का आता है, पहले communication system करके chapter जुड़ा हुआ था, वो हट चुगा है, इसलिए electronic devices से किवल 7 marks का पुछा जाता है, इस तरीके रिखा जाए, तो total किते marks की 70 marks का आपका board का paper रहते है, पिर आगे देखते हैं कि question के type कैसे होगे, किस type के question पूछे आते हैं, किते marks वाले question किस तरीके का याहीपर पूछा आता है, तो अपन यहां से दीख देख सकते हैं, यह है question, किते marks के questions होंगे, होंगे कितने questions होंगे यहां पर दिया गए आपको तो सबसे पहले देखते हैं यह आपका हो गया marks और यह हो गया number of questions तो सबसे पहले देखते हैं objective type question तो total objective type question होंगे 20 1 into 20 मतलब 20 marks क्या होंगे objective questions होंगे इस objective question में first होगा mcq multiple choice question multiple choice question ने बोल सकते हैं 1 to 10 जो होगा वो multiple choice question होगा 11 to 15 जो question नमबर होंगे वो होंगे completion type question fill in the blanks वाले उसके बाद बच गया 16 to 20 वो होंगे very short answer questions जो 1 marks के होंगे होंगे तो total में ला गए इकितने मार्स क ducks म उख़राएं गे 20 marks के आपको एक्जाम में पूचि रहेंगे फिर आगे देखते हैं short answer question तो short answer question में है 2 marks इच वाले question होगे, total कितने question होगे, 7 question तो 7 to the कितना होगे, 14, तो यहाँ पर 14 marks के total question होगे, 2 marks वाले फिर आगे आते हैं log answer question, तो यह long answer question में कितने marks वाले question होगे, 3 marks वाले question होगे तोटल कितने question होंगे? 7 question होंगे तो 7th रिज़ा कितना होंगे? 21 marks का total 3 marks वाले question पूछी जाते है फिर next है very long answer question तो very long answer question में आपके कौन से question आते हैं? 5 marks वाले question आते हैं तो 5 marks वाले question में total कितने question होंगे? 3 questions होंगे इस तरीके से मिला के कितना होंगे? 15 marks तो तोटल देखा जाए, तो किते मार्क से कुछन है, 70 मार्क का, तो ये मार्किंग इसी ही होती है, और ये कुछन पूछने का पैटर्न होता है, कि इस तरी के इस एक्जाम में कुछ आता है, तो अपन जोगे टॉपिक ही साथ करेंगे 12 का, वो अपन इलेक्ट्रोइस्टेटि से स्टार्ट करेंगे,